बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत के साथ होंगे। नाज़रीन, आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि दांतों के दरमियान फासला क्या जाहिर करता है, ये किस चीज़ की निशानी होती है और किन लोगों में ऐसा होता है। तो जिन अफराद के दांतों में फासला होता है वो हर मामले में खुश नसीब होते हैं, लेकिन अक्सर अफराद इस गैप से इतने तंग और परेशान होते हैं, महंगे महंगे ट्रीटमेंट करवा के इस गैप को ख़त्म कर देते हैं। तो इस गैप को खत, इनका इन अफराद का मानना होता है कि इस गैप के बायस वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और ये फासला इनकी खूबसूरती में खलल डालता है। दांतों के दरमियान मौजूद फासले के पीछे आखिर राज क्या है, आज हम आपको इस हवाले से चंद अहम मालूमात बताएंगे जिनको जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ज़हीन, जिन अफराद के दांतों के दरमियान फासला होता है वो बहुत ज़्यादा ज़हीन होते हैं और इसके साथ साथ ऐसे अफराद बहुत बहुत तख्लीकी भी होते हैं। ऐसे अफराद को ज़हीन होने की वजह से आइंस्टाइन भी कहा जाता है। बातूनी, ऐसे अफराद को बातें करने का बहुत शौक होता है। ये अफराद हर किसी से बातें करने शुरू हो जाते हैं, चाहे वो कोई अजनबी हो या फिर इनके दोस्त ही क्यों ना हो। और खाने के शौकीन, जिन अफराद के दांतों के दरमियान फासला होता है वो लोग खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। ऐसे अफराद को कुछ भी खिला दिया जाए वो खुशी खुशी सब कुछ खा लेते हैं। हर काम में कामयाब, दांतों में फासला जिन अफराद के मौजूद होता है वो हर काम में काम हर काम में कामयाब हो जाते हैं। वो अफराद ज़िंदगी के हर मोड़ में कामयाब होते हैं, चाहे वो कैरियर हो, तालीम हो या फिर अज़वाजी ज़िंदगी हो, ये अफराद हर मोड़ पर कामयाब होते हैं। तो नाज़रीन, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप ज़रूर ज़रूर शेयर कर दिया करें और मेरी आ, मेरे चैनल को भी ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you. अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और दूसरी वीडियो में बहुत ही अच्छे से टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। Thank you.